अज़ों आप लोगों स्वागत है और आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही कमाल की और important विडियो यहाँ पे लेकि आचका हूँ और उमीद करता हूँ इस साल में आप लोग को यह विडियो बहुत ही ज्यादा help करेगा इसलिए मैं पहले से आप से request करता हूँ कि जितना हो लोगों को नहीं पता है उन लोगों कि इसके बारे में पता चल जाएगा आज भी आपे काफिस सारे लोग confused है कि उनको यह नहीं पता है कि गूगल का stock android और गूगल का android 1 यहाँ पर क्या होता है तो मैं आप लोगों को बता हुगा कि यह सारी चीज़ें यहाँ पर क्या है और यह सारी चीज़ें एक दूसरे से कैसे differentiate करते हैं वो सारी जानकरी मैं आप लोगों को यहाँ इस वीडियो में देने वाला हूँ उमिद करता हूँ इसके बाद आपको कोई भी doubts इन चीज़ से regarding नहीं होगा तो यहाँ पर सबसे बहले बात करते हैं गूगल के stock android की और यहाँ पर देखी गूगल का यह जो stock android यह प्यूरली प्यूरली एकदम से clean होता है और प्यूरली गूगल की तरफ से ही develop किया रहता है और गूगल क्या करता है कि यह जो stock android होता है पहले यहाँ पर गूगल अपने nexus की devices में कुछ दिया था उसके बाद कुछ motor ले की phones में आयते हैं और उसके बाद अभी गूगल अपने pixel की devices में देता है और यहाँ पर जो भी काम होता है यह directly Google की तरफ से किया जाता है बीच में यहाँ पर कोई भी नहीं होता है मतब जो भी security updates होते है कुछ fix करना होता है कुछ भी करना होता है यह सारे के सारे directly Google की तरफ से जो भी किया जाता है लेकिन अभी क्या हो गए कि पुराने जो nexus के और कुछ motor लेके जो devices से उन में Google ने अपने updates अभी देना बंद कर दिया मतलब जो चल रहा है अभी वो ही चल रहा है लेकिन हाँ Google अभी क्या करता है कुछ devices के अगर उसने जो responsibilities लिया है उन में Google updates पुश करता रहता है अब जो stock Android होता है वो जैसे कि एक बच्चा पेट से पैदा होता है ना मा के तो एक दिम clean होता है यह वैसा clean होता है इसमें कोई bloat words नहीं होते है इसमें performance काफी fast होती है और बहुत सारे Google की तरफ से आपको नहीं नहीं services में मिलती है जो मेरे साब से बहुत ही सही और convenient होती है त OPPO है Vivo है इनके अलग-अलग खुद के आपको UI मिलते है Samsung का touch भी सबको मिलता था अभी तो Samsung ने वन यूवाइ लेकिया है उसके बाद Xiaomi का famous MIUI है Vivo का fun touch है OPPO का color OS है Huawei का EMUI है तो यह क्या होता है ना देखो Google इनको सबसे पहले अपने stock Android ही देता है यह सारे लोग को सबसे प to use है इसलिए उसके बाद यहां पर modification करने के बाद Samsung अपने या फिर Xiaomi दूसरी दूसरी companies आपको custom UI देती है आप custom UI की problem यह होती है कि सबसे पहले आपको bloat wets मिलेंगे जी हां दूसरी बात है कि performance में थोड़ी बहुत आपको problem होगी क्योंकि जो stock Android होता है उसका जो RAM management होता है उ compared to custom UI के लेकि कुछ लोगों को custom UI ज्यादा पसना आता है क्योंकि आपको customization ज्यादा मिलती है आप अपनी मर्जी से customize कर सकते है और बहुत सारी चीज़े उसमें मिल जाती है तो यह होता है custom UI अब बात करते हैं यहां पे Android One की और Android One को लेके आज लोग बहुत ज्यादा confused है और गूगल की क्या planning थी कि वो budget smartphone में आपको stock Android का उनको experience देना था तो Google ने क्या किया कि 2014 में एक नई initiative लेके आया जिसको Google ने बोला Android One आप उनकी website में जाएगी तो आपको Android One के बारे में सारी चीज़े पता चल जाएगी अभी Google ने क्या कि जैसे कि अभी Nokia के काफी सारे phones में A2 में मिलता और इसे बहुत सारे phones होंगे तो Google ने क्या किया कि इन जो OEM होती है जो बड़ी-बड़ी companies होती है इनके साथ में partnership किया है और Android One का फाइदा यह होता है कि आपको promised updates मिलते है Google ने contract किया कि आपको 2 साल तक या फिर 3 साल तक वो update देंगा तो जो companies होती है जिनके phones आ मिलते रहते हैं रुकते नहीं है क्योंकि Google ने आप एक initiative लाया था और promise किया था तो यह फर्क होता है stock Android में और Android One में तो जैसे कि मैंने कहाता है कि कुछ stock Android वाली जो phone ने Google कि उनमें Google अपडेट पूछ करना बन कर दिया है लेकि Android One में ऐसा नहीं होगा 2 साल 3 साल तक जो promise किय लेगे for example August 2018 में Google अपने Android 9 Pie को लाया था तो उसके बाद ऐसे बहुत साली डिवाइसे जिनमें अभी तेक Android 9 का अपडेट नहीं मिला है लेकिं Android One वाले डिवाइसे में आ रहे हैं क्योंकि Google ने promise किया था यह फर्क होता है यह फर्क होता है यह यह custom UI में और यह फर्क होता है stock Android के अधर अभी उमिद करता आपको पता चल गया होगा और फाइनल यहां पर अभी बात करते हैं Android Go की अब Android Go भी वैसे यह जिसी की Google का stock Android और Android One आप Android Go specially जो टार्गेट करेगा यह सिर्फ और सिर्फ एंट्री लेवर स्मार्टफोन को करेगा इसमें भी प्यूर्ली गूगल की अप्स मिलेंगे गूगल प्ले प्रोटेक्ट जिसी सर्विसेस मिलेगी गूगल के अशिस्टंट गूगल लैंस वगर वगर की चीज़े और स्पेशली गूगल ने क्या किया था आयो 2017 के अदर उनका जो इवेंट अवहां पे Android Oreo Go एडिशन को अनॉंस किया था यह एंट् Android Go प्यूर होता है इन में स्टोरेज आपको ज्यादा मिलती है और इनके अप्लिकेशन होती है वह गूगल स्पेशली कश्टमाइस किया है था कि वह स्पेशली उन फोन्स के लिए चलेगी जैसे कि उनका फाइल्स गो है और मैप्स गो है वगरा वगरा की चीज़ें को बोल आपको अपको समझ जाये के उसे यूसली वीडियो के लिए फ्यूचर में लाता हूंगा मिलते हैं आप सिक लिवड़ों में नाइवनों के साथ तेल लेने वे ग्रेट टेय और अल्वेस कीप स्माइलिंग